Hi guys, welcome to my channel first class. आज की वीडियो में आपसे शेयर करने वाली हूँ कि आप Eid पर ethnic outfit के साथ कौन कौन से Bangles ट्राई कर सकते हो। चूड़ी ethnic outfit के साथ अच्छी लगती हैं, साथ ही इससे हाथों की खूबसूरती भी बढ़ जाती है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि Eid पर एथनिक वेयर के साथ आप किस तरह के Bangles को ट्राई कर सकते हो। नंबर वन है पर्ल बैंगल सेट। पर्ल आजकल काफ़ी ट्रेंड में है, कई लोग इस पैटर्न के कपड़े पहन रहे हैं तो कुछ ज्वेलरी को स्टाइल कर रहे हैं। अगर आपको भी पर्ल पसंद है तो इस बार Eid पर इसी वर्क की चूड़ी को आउटफिट के साथ स्टाइल करें। इसके लिए आपको अपने ड्रेस से मैचिंग कुछ प्लेन चूड़ी लेनी है, इसके साथ पर्ल वर्क के Bangles को लगाना है। आप चाहें तो इस सेट को हैवी बनाने के लिए कड़ा भी लगा सकते हो। इसके बाद इसे Eid के दिन पहनना है, इससे आपको बहुत ब्यूटीफुल लुक मिलेगा। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। नेक्स्ट है गोल्डन बैंगल सेट। अगर आपके आउटफिट में गोल्डन कलर ज़्यादा है तो आप इस तरह की गोल्डन Bangles को भी ड्रेस के साथ वेयर कर सकते हो। इसमें पूरा सेट ही इस कलर का बनेगा जो पहनने के बाद काफ़ी अच्छा लगेगा। आप चाहें तो किसी और कलर के साथ में ऐड करा सकते हो, वरना प्लेन चूड़ी को बिना किसी कड़ा या एक्स्ट्रा वर्क चूड़ी के साथ भी पहन सकते हो। नेक्स्ट है multi colour bangle set. Multi colour bangles भी अच्छी लगती हैं, Eid पर आप अपने आउटफिट के साथ इसे भी वेयर कर सकते हो। इसमें आपको दो चूड़ी का सेट गोल्डन कलर Bangles के साथ मिलेगा, बीच में एक कड़ा लगा होगा जिससे ये सेट और भी ज़्यादा हेवी लगेगा। आपको इस तरह के Bangles को Eid पर ज़रूर ट्राई करना चाहिए। ये डार्क कलर जैसे ब्लैक, ब्लू, ग्रीन और पिंक कलर के साथ काफ़ी अच्छे लगेंगे। इन Bangles को वेयर करें, इससे आपका लुक भी अट्रैक्टिव लगेगा। साथ ही आपको Eid पर आउटफिट के साथ पहनने के लिए कुछ नया ऑप्शन मिलेगा। आप इस तरह के सेट मार्केट से भी तैयार करा सकते हो या चूड़ी लेकर घर पर बना सकते हो। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही क्लिक करें बेल आइकन पर ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।